सवाल ये है ही नहीं कि किस पार्टी का जो जो आरोपी है वो किस पार्टी का है, किस पार्टी का नहीं है। भाई जब तक आदमी एक्सपोज नहीं होता, जब तक पकड़ा नहीं जाता, तब तक किसी के चेहरे पे, किसी के माथे पे नहीं लिखा होता है कि वो रेपिस्ट होगा, कि वो महिलाओं का शोषण करने वाला होगा, कि क्या होगा। वो जब पकड़ में आता है तभी पता लगता है कि वो आदमी क्या है और क्या नहीं है। सवाल ये नहीं है कि वो किस पार्टी का है, सवाल ये है कि जब एक बार उसकी पहचान उजागर हो जाती है, उसके बावजूद भी पॉलिटिकल पार्टियों का जो रवैया है वो अगर ऐसा देखने को मिलता है कि वो विक्टिम के साथ, आरोपी के साथ की बजाय आरोपी के साथ खड़ी दिखती है, तब यह सवाल खड़ा होता है कि भाई उसका मकसद क्या है और ये क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। Anila Singh.
बिल्कुल। आ, मेरी सबको राम राम। और मैं बहुत ध्यानपूर्वक सुन रही थी कि चाय की चुस्कियों के बीच में दीपक जी किस प्रकार से कभी ये नजर आ रहे थे nawab singh yadav के साथ, कभी कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी का जो नेता है वो थाने में क्या कर रहे थे। जहां कोई राक्षस मॉन्स्टर दिखाई देगा मनुष्य के रूप में, वहां भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता आपको नजर आएंगे, क्योंकि उसको सबक सिखाना है, उसके खिलाफ ठीक से इन्वेस्टिगेशन हो, उसकी आवाज उनको उठानी है। वो थाने में भी दिखाई देंगे, कचहरी में भी दिखाई देंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो लखनऊ में भी दिखाई देंगे, वो दिल्ली में भी दिखाई देंगे। पर मुझे बड़ा दुख होता है, मुझे बड़ा दुख होता है जब मैं महिला अपराधीकरण के विषय में बात करती हूं और जूही सिंह जैसी एक वरिष्ठ नेता समाजवादी पार्टी की, वो माइक जैसे उनके मुंह के सामने आता है, वो पाठ पढ़ाने लगती हैं, कहने लगती हैं कि कहां लिखा है कि इसके साथ कुछ गलत हुआ है, कहां लिखा है कि nawab singh yadav जो है समाजवादी पार्टी से कोई रिश्ता रखते हैं, फलाना ढिमकाना। अरे महिला हो, महिला हो ना, राजनीतिक दल तो बाद में आते हैं, महिला का चरित्र जो है तुम ही हरण करने बैठ गई हो, क्योंकि समाजवादी पार्टी का डीएनए ये है कि महिला का भी राजनीति कर, करते हैं। बच्चे हैं, बच्चों से गलती हो जाती है, गुरु मंत्र पढ़कर क्या सबको घोट घोट के पिला दिया गया। मैं तो एक बात कहती हूं, महिला अपराधीकरण मतलब महिला अपराधीकरण, फुल स्टॉप। ये जितने भक्षक बैठे हुए हैं, इनकी हिम्मत जब बढ़ती है जब इनके आका उनके साथ खड़े हुए दिखाई देते हैं। क्या हम डिंपल यादव की फोटो उसके साथ नहीं देख रहे हैं? हम अखिलेश यादव की फोटो उसके साथ नहीं देख रहे हैं? हम समाजवादी पार्टी का ट्वीट उस, उसके लिए लिखा हुआ नहीं देख रहे हैं? असलियत है साहब, बात यहां राजनीतिक दल की नहीं है, बात इसकी है कि आज दीपक जी यहां पर बैठकर मुकदमा लड़ रहे हैं। कभी मोईद खान का लड़ते हैं मुकदमा, तो कभी nawab singh yadav का लड़ते हैं।
हम्म हम्म
मुझे अच्छा लगता, मुझे अच्छा लगता ये कहते कि बिल्कुल गलत है साहब, है वो हमारी पार्टी का, उसने बहुत गलत किया, हमारी पार्टी का चरित्र ये नहीं है और हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द इसको कड़ी से कड़ी सजा मिले और इसके लिए समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के सर, की सरकार के साथ साथ खड़ी हुई है। पर ये तो मुकदमा लड़ने लग गए हैं।
हम्म।
हाँ, nawab singh से हमको कोई मतलब नहीं है, फिर कुछ और कहने लग जाते हैं। हाँ, moeedkhan से हमें कोई मतलब नहीं है।
ठीक है, हाँ, योगिता, हाँ योगिता भयान,
लखनऊ में ताज होटल के पास पानी जमा होता है तो पानी जब फेंका जाता है, एक लड़की बेचारी गिर जाती है, उसे छेड़ा जाता है, वहां उन लोगों के तार किससे जुड़े हुए हैं?
हाँ हाँ
ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों हो रहा है? मैं ये कहूंगी, चार सीटें जीत गए, हिम्मत बढ़ गई गुंडे बदमाशों की। यही आपका बीस सत्ताईस का यही मॉडल है, बहू बेटियों को घर से खींच लिया जाएगा।
ठीक है, ये भी एक सवाल है, ये सवाल भी अपनी जगह है, ये सवाल भी अपनी जगह है कि क्या, क्या इसलिए उनके हौसले बुलंद हैं क्योंकि सीटें बढ़ गई। ये भी आपने एक बड़ी बात कही है। अ, मैं योगिता भयाने के पास जाऊंगा कि भाई ये जब कोई भी किसी भी महिला के खिलाफ किसी भी तरह का अपराध होता है तो पॉलिटिकल पार्टियां ठीक है, वो जाहिर सी बात है कि जिसको कार्रवाई करनी है पुलिस कार्रवाई करेगी, सरकार सुनिश्चित करेगी कि उस, कि उस बच्ची को या उस महिला को इंसाफ मिले, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी होने के नाते कम से कम इतना मैसेज तो देना ही चाहिए ना कि भाई आप किसी भी ऐसे व्यक्ति को अपनी पार्टी में बर्दाश्त नहीं करेंगे जो महिलाओं का शोषक या महिलाओं के खिलाफ अपराध में लिप्त पाया जाएगा। इतना ये छोटा सा एक, एक, एक छोटा सा मैसेज देने में भी आज की तारीख में ये उत्तर प्रदेश जैसे सबसे बड़े राज्य की अपने को इतनी बड़ी पार्टी कहने वाली समाजवादी पार्टी इतने छोटा सा, इतना छोटा सा पैगाम देने में भी नाकाम।
आपने देखिए बहुत बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बात की है और इसे हमें बहुत गंभीरता से लेकर ये चर्चा करनी चाहिए कि ये किसी पार्टी की बात नहीं है, इसमें महिला सुरक्षा की बात है। जहां हम इतना जूझ रहे हैं, आप देखिए डॉक्टर का किस तरह से बलात्कार हुआ हमारे देश में। दो, अभी हमने भी पिछले महीने दो, दो साल की बच्ची जो मेरठ में बलात्कार हुआ, राजस्थान, मतलब हमारे पास तो रोज लगातार ऐसे केस आते हैं, तो हमें इसको बहुत गंभीरता से लेना चाहिए। और आपने बोला कि पार्टी, पार्टी देखिए कोई ना कोई कहीं ना कहीं किसी पार्टी से एफिलिएटेड होता है, ठीक है।
हम्म।
यहाँ पर भारत में तो ये बहुत ज्यादा परिस्थितियां ऐसी हैं कि हर कोई स्ट्रांगली किसी ना किसी पार्टी को सपोर्ट करता है, कार्य करता है।
हम्म।
हम सब किसी ना किसी पार्टी को बिलोंग करते हैं या सपोर्ट करते हैं।
हम्म।
पर अगर जब यहाँ की बात आती है महिला सुरक्षा, जो इतना गंभीर मुद्दा है, आपको समझ में आ जाए, और इस केस में तो आप वीडियो में देख सकते हैं वो आपत्तिजनक हालात में है और वो बच्ची खुद पुलिस को ला रही है, और उसके बाद भी हम अगर उस बच्ची को जज कर रहे हैं और उसके खिलाफ ये नहीं कह रहे कि हम उसे, अगर है, हो सकता है पार्टी में, उसमें कोई बुराई नहीं है, बट उसके बावजूद अगर आप उसको सपोर्ट कर रहे हैं और उसको मतलब उससे पल्ला नहीं, मतलब उसको बोलना चाहिए कि आप हमारी स्थगित कर देना चाहिए कोई भी पोजीशन हो जब तक जांच ना हो, कम से कम बोलिए, आके मनोबल बढ़ाइए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये आपने कहा कम से कम ये छोटी टिप्पणी कर सकते हैं, ये छोटी बात नहीं है। अगर ये आके बोलेंगे ना ये पार्टी वाले, तो आधी समस्याएं हमारी खुद खत्म हो जाएंगी, क्योंकि शोषण करने वाले आधे तो राजनीतिक दलों के हैं। अगर यही शोषण बंद कर दे तो काफी हद तक शोषण ही महिलाओं का बंद हो जाएगा। तो मेरी आप, क्योंकि हम इतनी गंभीर चर्चा करें, तो मेरी आपसे निवेदन है कि इस बात पे जोर दिया जाए कि ये शोषण कैसे रुके और चाहे कोई भी पार्टी हो और पार्टी लीडरशिप, मैं अखिलेश जी से यहाँ दरखास्त करती हूँ, दरखास्त, क्योंकि अब हमारे पास ऑप्शन नहीं बची है। उनके पिताजी ने जैसे बयान दिए वो आज भी हम रिपीट करते हैं, लड़के हैं गलती हो जाती है, पर उनको इस बयान को, क्योंकि वो उन्होंने इतना बड़ा बयान जो दिया खराब था, जो, जो, जो कि मोटिवेट करता है पोटेंशियल रेपिस्ट को, उनको तो ऑल द मोर रीजन आकर उस उनके पिताजी के जो उन्होंने स्टेटमेंट है उसको अंडू करते हुए इस चीज के लिए खड़े रहना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनसे अपेक्षा है, he is a fiery leader, उनको करना चाहिए, क्यों नहीं कर रहे हैं?
मैं यहाँ पर एक बात कहूँगा योग्यता भयाना, आपने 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 जिक्र कर दिया तो मैं इसी से जोड़कर ये बात करना चाहता हूं, मैं उसी से जोड़ के बात करना कि मुलायम सिंह यादव कहते थे कि लड़के हैं, लड़कों से गलतियां हो जाती हैं भाई।
और सारे पार्टी के लीडर्स जिनके भी, जिनके भी
और आज का जो समाजवादी पार्टी है, आज की जो समाजवादी पार्टी है, उसके नेता जब अयोध्या में मामला आता है तो कहते हैं कि लड़की का डीएनए टेस्ट कराओ पहले, तब हम तब हम मानेंगे। यहां और यहां यहां पार्टी की वरिष्ठ महिला नेता कह रही है कि वो पंद्रह साल की लड़की है, उसको कौन सी नौकरी देने के लिए बुलाया था। भाई आप देखिए कि कैसे विक्टिम को के साथ खड़े होने की बजाय विक्टिम को को एक तरीके से कटघरे में खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं लोग। आपको क्या लगता है कि ये समाजवादी पार्टी का जो चरित्र है, जो जो मुलायम सिंह यादव ने जो कहा था वो आज भी वही है, आज भी वही है।
उन्हें तो तरस आना चाहिए, उसकी बच्ची के साथ सिंपैथी होनी चाहिए कि पंद्रह साल की बच्ची के साथ ये दुर्व्यवहार की कोशिश कर रहे हैं, उनको तो सिंपैथी होना चाहिए इस बच्ची के साथ। किस तरह से पंद्रह साल की बच्ची का शोषण करने की सोच भी सकता है, ये, ये एक नरभक्षी है, ये राक्षस है जिसने ऐसी सोच भी रखी, और इस पे तो कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म।
ऑफकोर्स जेल जाना है और सजा होनी चाहिए, ये तो है ही है, पर ये तो सबसे बड़ी बात है, ये आप अपनी उसको बोलिए तो सही कि किस तरह के लोग आपकी पार्टी में काम करें। और ये सिर्फ आ, समाजवादी पार्टी का मुद्दा नहीं है, मुझे हर पार्टी से इस बात से आ, उम्मीद नहीं रहती है कि वो कुछ बोलेंगे, क्योंकि हर पार्टी में कहीं ना कहीं ऐसे लीडर्स आए हैं जिन्होंने खुद वो शोषण कर रहे हैं। कुलदीप सिंह सेंगर ले लीजिए भाजपा के, और कांग्रेस में भी बहुत सारे रहे।
हम्म।
हर पार्टी का, मैं तो नाम भी कैसे लूं, हर पार्टी में कहीं ना कहीं ऐसे नेता और ऐसे कार्यकर्ता होते हैं जिन्होंने खुद बच्चियों के शोषण किया। बट क्या करें जब इनके, इनके आला कमा, आ, आ, कमान जो आ, पल्ला झाड़ने की और एक दूसरे पे मतलब वो करते हैं, नोकझोंक करते हैं, इस मुद्दे पर नहीं होनी चाहिए राजनीति।
हम्म। नहीं होनी चाहिए।
ये।